हिमाचल विधानसभा चुनावों के लिए राजनीतिक दल महिलाओं के हितों को मुद्दा बनाने में जुटे। बीते कल स्मृति ईरानी के रामपुर दौरे को लेकर कांग्रेस सक्रिय नजर आई। वहीं आज बबीता फोगाट भाजपा के महिला सम्मेलन के लिए शिमला पहुँची। फोगाट ने कांग्रेस को महिला विरोधी करार देते हुए कांग्रेस नेता विक्रमादित्य सिंह पर महिला विरोधी टिप्पणियाँ करने का आरोप लगाया। ज्यों-ज्यों हिमाचल में विधानसभा चुनाव नजदीक आ रहे हैं, सभी राजनीतिक दलों को महिलाओं के हित नजर आने लगे हैं। जहाँ कांग्रेस महँगाई, बेरोजगारी और महिलाओं के मुद्दे पर भाजपा को घेर रही है, वहीं बीते कल केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी के रामपुर में हुए दौरे को लेकर कांग्रेस ने सक्रियता दिखाई। कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष प्रतिभा सिंह और कांग्रेस की राष्ट्रीय प्रवक्ता अलका लांबा ने बीते रोज शिमला में एक पत्रकार वार्ता के दौरान महँगे हुए गैस सिलेंडर की पूजा अर्चना कर उसे महिलाओं द्वारा स्मृति ईरानी को वापस करने की बात कही। इस मौके पर स्मृति ईरानी को घेरते हुए अलका लांबा ने कहा कि एक समय था जब स्मृति ईरानी सिलेंडर की महँगाई का रोना रोते हुए सड़कों पर विरोध प्रदर्शन करती थीं और अब जब वे स्वयं केंद्रीय मंत्री हैं तो उन्हें सिलेंडर के बढ़े दाम नजर नहीं आते हैं। उन्होंने कहा कि उज्ज्वला योजना के तहत महिलाओं को दिए गए सिलेंडर अब महँगे होने के कारण महिलाएँ रिफिल नहीं करवा पा रही हैं। वहीं आज भारतीय जनता युवा मोर्चा की राष्ट्रीय कार्यकारिणी सदस्य बबीता फोगाट शिमला में भाजपा महिला मोर्चा के सम्मेलन में सम्मिलित हुई। यहाँ एक पत्रकार वार्ता में उन्होंने कहा कि प्रदेश की भाजपा सरकार ने महिलाओं के लिए लाभकारी योजनाएँ चलाई हैं, जिससे महिलाओं को स्वावलंबी बनने में सहयोग मिला है। उन्होंने कहा कि देश व प्रदेश में खिलाड़ियों को भी केंद्र सरकार की विभिन्न योजनाओं के तहत प्रोत्साहन मिला है। बबीता फोगाट ने कांग्रेस पर महिला विरोधी होने का आरोप लगाते हुए कहा कि राजस्थान में कांग्रेस की सरकार है और यहाँ पर महिलाओं की स्थिति सही नहीं है। उन्होंने आरोप लगाया है कि कांग्रेस के नेताओं द्वारा आए दिन महिलाओं के लिए अभद्र भाषा का प्रयोग किया जाता है और इसके लिए उन्होंने प्रदेश में कांग्रेस नेता विक्रमादित्य सिंह द्वारा की गई टिप्पणियों का उदाहरण भी दिया। बबीता फोगाट ने एक पत्रकार सम्मेलन में हिमाचल सरकार द्वारा महिलाओं के लिए चलाई जा रही विभिन्न योजना की सराहना की। उन्होंने कहा कि नारी को नमन, गृहिणी सुविधा योजना और शगुन योजना जैसी सुविधाएँ हिमाचल प्रदेश में जयराम सरकार द्वारा चलाई जा रही हैं, जिससे प्रदेश में महिलाओं को सशक्त बनने में मदद मिल रही है। खेल और खिलाड़ियों बात करते हुए उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार द्वारा चलाई जा रही भारतीय ओलंपिक पोडियम योजना के साथ ही खेलो इंडिया के तहत खिलाड़ियों को प्रोत्साहन सुविधाएँ मिल रही हैं, जिससे वे बेहतर प्रदर्शन कर पा रहे हैं।
सबसे पहले तो मैं महिला महिलाओं के क्योंकि महिला सम्मेलन को आज संबोधित करने आई हूँ तो महिलाओं के ऊपर महिलाओं की जो योजना हमारी राज्य सरकार की तरफ से जो योजना का लाभ उठा रही हैं तो उनमें एक योजना जो है वो है नारी को नमन योजना। हमारे मुख्यमंत्री JaiRamThakur जी ने महिलाओं को सशक्तिकरण उनका स्वावलंबी बनाने के लिए उन्होंने नारी को नमन योजना उन्होंने स्टार्ट की। उस योजना के तहत महिलाओं को 50 परसेंट जो है जब भी हमारी जो सरकारी बसें जिन जहाँ ट्रैवल करती हैं उसके अंदर 50 परसेंट की छूट दी है। तो ये महिलाओं को आत्मनिर्भर भी बनाए ताकि कोई भी महिला अगर एक जगह से दूसरी जगह पे काम करने के लिए जाती है तो कहीं ना कहीं वो अपने परिवार को मजबूत करने के लिए, अपने बच्चों को मजबूत करने के लिए, देश को मजबूत करने के लिए जाती है। तो ये बहुत बड़ी हमारी योजनाएं हैं। और दूसरा हमारे जो माननीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा मुख्यमंत्री गृहिणी योजना, क्योंकि उज्ज्वला योजना हमारे सेंटर की जो केंद्र सरकार की जो योजना है उसी के तहत, क्योंकि उसके अंदर बीपीएल परिवार जो है उनको उज्ज्वला योजना दी जाती है। लेकिन राज्य सरकार ने सोचा कि हमारी और भी महिलाएं हैं जो बीपीएल परिवार के अंदर नहीं आती लेकिन उनको गैस सिलेंडर की जरूरत होती है। उस जरूरत को समझते हुए ये गृहिणी योजना हमारे JaiRamThakur जी मुख्यमंत्री जी ने महिलाओं को दी और आज उस उसी योजना के तहत चार लाख पैंतीस पैंतीस हजार जो हैं महिलाएं इसका लाभ उठा रही हैं। और एक और मुख्यमंत्री शगुन योजना, जो कि मुझे नहीं लगता किसी और क्षेत्र के अंदर किसी भी प्रदेश ने ऐसा सोचा होगा शगुन योजना के बारे में। जो महिलाएं हमारी जो बहनें जब पढ़ लिख कर उनकी जब शादी करने का टाइम आ जाता है तो उनको पैसों की जरूरत रहती है। कभी कभार परिवार इतना मजबूत नहीं होता कि वो उनका पैसे का खर्च उठा सके, इसीलिए शगुन योजना जो है उसके अंतर्गत इकतीस हजार रुपए जो है वो बेटियों के नाम दिया जाता है। मंत्री NarenderModi जी के नेतृत्व में और हमारे खेल मंत्री अनुराग ठाकुर जी के नेतृत्व में आप लोगों के समक्ष वो रिजल्ट भी है जिसके बारे में हम बताएंगे, क्योंकि सेंटर गवर्नमेंट की हमारी स्कीम है टारगेट ओलंपिक पोडियम, जिसको टॉप स्कीम के नाम से हम सब लोग जानते हैं। और टॉप स्कीम में यही है कि जो एक अच्छे लेवल के खिलाड़ी को, ओलंपिक लेवल के खिलाड़ी को तैयार करने के लिए किन किन सुविधाओं की जरूरत होती है वो सुविधा प्रोवाइड करवाती है। और दूसरी बात अगर मैं खेलो इंडिया की करूं तो माननीय प्रधानमंत्री NarenderModi जी और हमारे खेल मंत्री अनुराग ठाकुर जी ने देखा कि हमारे जब टॉप लेवल के खिलाड़ी हैं उनको तो ये सुविधा दी जाती, लेकिन जो जूनियर और कैडेट लेवल के जो खिलाड़ी हैं जिनको हम बचपन से तैयार करते हैं उस टाइम में खिलाड़ियों को बहुत जरूरत होती है। तो उन जरूरतों को समझते हुए खेलो इंडिया स्टार्ट किया गया ताकि हमारे जो कैडेट लेवल के जो खिलाड़ी हैं उनको भी वो सुविधा प्रोवाइड करे जो टॉप स्कीम के थ्रू खिलाड़ियों को मिलती है। मैं कहना चाहूंगी कि जो कांग्रेस आपने लोग देख रहे होंगे कि कांग्रेस में किस तरह महिलाओं के लिए अभद्र भाषा का प्रयोग किया जाता है, महिलाओं को कितना अपमानित किया जाता है। अगर बात उनके राज्य राजस्थान की मैं करूं, राजस्थान के अंदर कोई भी एक कोना ऐसा नहीं बचा होगा जहां पे महिलाओं के साथ अत्याचार ना होता हो, उनको किडनैपिंग ना होती हो, हत्या नहीं होती हो, या बलात्कार लगा लीजिए या फिर गैंग रेप लगा लीजिए। सबसे ज्यादा अगर महिलाओं का अपमान होता है तो राजस्थान की उनकी गहलोत की सरकार में होता है। आप देखेंगे कि मैं हर रोज न्यूज़पेपर में देखती हूँ, मुझे नहीं लगता कि किसी भी दिन न्यूज़पेपर में कोई ऐसी जगह बची होगी जिस दिन महिलाओं के अपमानित और उनके अपहरण या फिर उनकी हत्या का या फिर उनके गैंगरेप और बलात्कार से कहीं, कहीं कोई पेज छूटा हो। तो वो लोग ऐसे बात कर रहे हैं तो उनके मुंह से ये चीज शोभनीय नहीं लगती और उनको सोचना चाहिए कि जिनके खुद के अपने जो नेता हैं विक्रमादित्य जी, आप लोगों के बीच में आप लोगों ने तो देखा भी होगा कि किस तरह की वो भाषा का प्रयोग करते हैं महिलाओं के लिए। ये उनकी सोच और सोच को दर्शाता है कि उनकी क्या सोच है महिलाओं के प्रति।
भाजपा महिला मोर्चा के सम्मेलन में शिरकत करने पहुंची बबीता फोगाट ने कांग्रेस पार्टी पर महिला विरोध होने का आरोप लगाया है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस शासित राजस्थान में महिलाओं के खिलाफ आए दिन अपराध सामने आ रहे हैं। उन्होंने कहा कि कांग्रेस के नेता बार बार महिलाओं के लिए अभद्र टिप्पणियां भी कर रहे हैं, जिनके लिए फोगाट ने हिमाचल कांग्रेस नेता विक्रमादित्य सिंह द्वारा की गई टिप्पणियों का उदाहरण भी दिया। इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहें और हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।